Hello friends, मैं गीता। आज मैं आप लोगों को हिबिस्कस की Air layering दिखाऊंगी, जो मैं जनवरी की पाँच तारीख को की थी। आज सत्रह फरवरी है, तो आज Air layering काटी हूँ, तो चलिए दिखाती हूँ। ये मेरे एक दूसरे प्लांट में मैं करके दिखा रही हूँ, क्योंकि मेरे हिबिस्कस के जो कलम करने का टाइम का वीडियो है वो डिलीट हो गई है, तो ये कोई और प्लांट है उसी पे मैं दिखा रही हूँ। देखिए ऐसे करके एक ब्रांच चुन लेनी है। चुनने के बाद उसको एक से डेढ़ इंच करके ऐसे छिलके उतार लेने हैं। ये जो प्लांट है इसके छिलके बहुत ही नरम है और पतली सी है, हिबिस्कस के थोड़ी मोटी होती है। तो बिल्कुल ऐसे ही सेम तरीके से उतार लेनी है। उतार के ऐसे करके थोड़ी सी खुरच लेनी है। खुरच लेने के बाद आप देखिए साफ़ हो जाती है। उसके बाद सफ़ेद हड्डी दिखने लगती है। उसके बाद आप पानी से धो दे। धोने से आप रूटिंग हार्मोन जो चिपकाएंगे इसमें तो ये आसानी से चिपक जाएगी। तो ऐसे करके रूटिंग हार्मोन ऊपर की तरफ चिपकानी है, जो आप कट लगाए होंगे जहाँ से छिलका निकाल के जो सफ़ेद लकड़ी दिखती है बिल्कुल उसके ऊपर रूटिंग हार्मोन लगानी है, क्योंकि वहीं से रूट आती है, नीचे से नहीं आती है, ऊपर से आती है। तो ठीक जहाँ पे आप सफ़ेद हड्डी दिख रही है उसके ऊपर एक सवा इंच तक आप रूटिंग हार्मोन लगा दे। आपके पास अगर कोई रूटिंग हार्मोन नहीं है तो आप एलोवेरा जेल लगा दे, उससे भी काम चल जाएगी। ये कोकोपीट है, तो मैं जनवरी का पाँच तारीख को की हूँ Air layering. तो अब तो सूखे मौसम है तो इसमें कोकोपीट ज़रूरी है, मिट्टी से नहीं कर सकते क्योंकि कोकोपीट में हम लोग पानी डालेंगे ऊपर से तो इसमें पानी रुक जाएगी और Air layering को रूट निकालने में आसानी होगी, इसीलिए कोकोपीट से ही करनी है। तो पहले एक ऐसे करके रस्सी बांध ले, अगर आप खुद अकेले कर रहे हैं वीडियो तो। हाँ, और कोकोपीट को अच्छे से धो के पानी निचोड़ के फेंक दे। उसके बाद फिर से पानी में भिगो के आप कोई भी प्लास्टिक में भर ले। भरने के बाद ऐसे चीरा लगा दे। चीरा लगाने के बाद वहाँ पे बांधना है जहाँ पे रूटिंग हार्मोन लगाई हुई है। उसके बाद इसमें भी थोड़ी सी रूटिंग हार्मोन डाल दे तो और अच्छी है। अगर नहीं है रूटिंग हार्मोन तो कोई बात नहीं, आप एलोवेरा जेल लगा दे, या वो भी नहीं है तो हिबिस्कस में कोई रूटिंग हार्मोन के बिना ही हिबिस्कस के Air layering grow हो जाती है। तो ऐसे करके ऊपर में जो कट लगाए हैं, जहाँ पे रूटिंग हार्मोन लगाए हैं सफ़ेद हड्डी के ऊपर, ठीक वही जगह पे आपको ये कोकोपीट को बांधनी है, जहाँ से सफ़ेद हड्डी दिखती है ठीक उसके ऊपर, क्योंकि रूट वहीं से आती है, नीचे से नहीं आती। तो आप जो बांधेंगे कोकोपीट उसी के ऊपर बांधे जहाँ पे रूटिंग हार्मोन लगाई हुई हो। तो ऐसे प्लास्टिक के रस्सी से मैं बांध दी हूँ और ऊपर खुला रखी हूँ, क्योंकि सूखे का मौसम में कर रही हूँ, summer season में, तो पानी डालनी ज़रूरी है। बरसात रहने से ऐसी करने की कोई ज़रूरत नहीं पड़ती, क्योंकि बरसात की पानी ऊपर से पत्ते के मदद से आ जाती है और भीगी रहती है। और एक ऐसे कपड़े बांध देनी है। बांधने के बाद इसके ऊपर कभी-कभी दस दिन पंद्रह दिन बाद पानी देनी है और ऐसे Air layering को हिला के देख लेनी है कि ये हिल तो नहीं रही है। हिलने से अच्छे से Air layering बांधेगी नहीं और इसमें रूट नहीं आएगी।
तो मैं बांध ली हूँ और टाइटली बांधी हूँ और इसमें कपड़े भी लगा दी हूँ। अब मैं देखिए ये सत्रह मार्च को खोल के आप लोगों को दिखा रही हूँ। एक महीने से ज़्यादा हो गया। बरसात के मौसम में अगर Air layering नहीं करे तब कुछ दिन टाइम ज़्यादा लगती है। अगर बरसात में करे तो ये बीस दिन में ग्रो हो जाती है। अगर बरसात में नहीं करे तो ये एक महीने से ज़्यादा टाइम लेती है क्योंकि सूखा मौसम रहता है। तो उसकी वजह से कोकोपीट से आप कर सकते हैं और ऊपर एक कपड़ा बांध के आप रख सकते हैं ताकि उसमें समय समय पर पानी दे सके दस दिन पंद्रह दिन पे, ताकि कोकोपीट भीगी रहे और उसको रूट निकलने में प्लांट से आसानी हो, ब्रांच से। तो देखिए मैं ऐसे ही कपड़ा बांध के रखी थी और इसको मैं दस दिन पंद्रह दिन बाद बाद इसमें पानी देती थी। तो उसके वजह से आप देख पा रहे होंगे summer season में भी इतने अच्छे से रूट आई है और मोटे मोटे रूट आई है। आप लोग देखिए मैं खोल के अभी दिखा रही हूँ। तो आप ज़रूर कर सकते हैं बिना बरसात के मौसम के भी हिबिस्कस के या लीची के प्लांट के Air layering. तो देखिए आप देखिए कितने अच्छे से रूट आई है और मोटी मोटी रूट आई है और बहुत ही अच्छे से आई है। जब मैं काटने का टाइम हुआ उसके दो चार दिन पहले पानी देना इसको बंद कर दी हूँ, इसीलिए सूखी लग रही है देखने में, लेकिन इसके रूट बहुत ही सुंदर और मोटे हैं। इसको कहीं भी लगाएंगे मिट्टी में या पॉट में या ग्रो बैग में तो ये बहुत ही आसानी से ये ग्रो हो जाएगी। बशर्ते आप इसको लगाने के बाद पाँच से छः दिन आप इसको छाँव में रखें क्योंकि नई प्लांट है, इसीलिए लगाने के बाद छः से पाँच दिन, पाँच से छः दिन आप सात दिन नीचे रखें छाँव में, उसके बाद इसको धूप में रखें। तो इसके प्लांट के जो पत्ते हैं थोड़ी हटा लेनी है क्योंकि इसमें रूट कम है अभी, बड़े प्लांट जैसे ये नहीं है, इसीलिए इसके पत्ते थोड़ी हटा लेनी है। और ऐसे ग्रो बैग में मैं लगाऊंगी, आप चाहे तो कोई भी पॉट में लगा सकते हैं या मिट्टी में। तो यहाँ पे मैं रेत और मिट्टी, रेत नदी के जो होती है वो और मिट्टी दोनों को मिक्स की हूँ, मिक्स करके इसको लगा रही हूँ। इसमें कोई खाद नहीं डालनी है। Air layering जब आप करके नया उतारे उसमें कोई किस्म का आप खाद ना डालें। अगर आप खाद डाल के इसको लगाएंगे तो आपके प्लांट मर जाएगी। तो आप जब भी Air layering या कटिंग से प्लांट को ग्रो करें और उसको रिपोर्ट करने जाए तो कभी भी आप खाद ना डालें, भूल के भी खाद डालेंगे तो आपकी प्लांट मर जाएगी। तो आप सीधे नॉर्मल गार्डन सॉइल में या थोड़ी सी आप मिट्टी और रेत मिला के उसको लगा सकते हैं। तो मैं ऐसे ग्रो बैग में लगा दी हूँ और साइड साइड से कोई लकड़ी की मदद से आप इसको एयर गैप जो होती है उसको दबा दे ताकि इसमें कोई एयर गैप ना रहे। तो इसके जो मिट्टी है सॉइल मिट्टी आधा मिट्टी और आधा रेत है इसमें।
यहाँ पे आप देख सकते हैं ऊपर एक रूट निकली हुई है, बाहर की तरफ जा रही है ऊपर की तरफ, तो इसको भी दबा देनी ज़रूरी होती है क्योंकि ये सूख जाएगी रूट नहीं तो। तो यहाँ पे मैं थोड़ी मिट्टी डाल देती हूँ, इसीलिए ये पॉट भर गया है। तो आपके अगर ऐसे रूट बाहर निकली हुई हो तो आप थोड़ी बड़ी पॉट या बड़ी ग्रो बैग लिए और उसके बाद उसको जितने भी रूट दिख रहे हैं उसको ढक दे। उसके बाद लगाने के बाद आप पानी डाल दे। मैं आधा मिट्टी और आधा रेत डाली थी, इसीलिए बहुत जल्दी पानी इसमें ड्रेन हो गए। तो आप लोग भी ऐसे ही लगाएं और तीन महीने बाद आप इसको रिपोर्ट करके दूसरे खाद डाल सकते हैं। तो मैं बहुत सारे वीडियो बना के रखी हूँ, आप देख सकते हैं जाके इसमें कौन सी खाद डालनी चाहिए। तो फ्रेंड्स, ऐसे ही वीडियो देखने के लिए मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। आप अगर गार्डनिंग से रिलेटेड वीडियो देखना चाहते हैं तो ज़रूर मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और शेयर ज़रूर करें मेरे वीडियो को, ताकि और भी लोग देख पाए। तो bye friends, thanks for watching.